ओम सिरी गने सैनम दोस्तो एस्ट्रो समाधान यूट्यूब चैनल में आपका हाड़ दिक स्वागत हैं दोस्तो आज एकी इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं दो अपरेल मंगलवार के रासी फल के बारे में कीह दिन सिंग रासी वालों के लिए कैसा रहने वाला हैं किन-क किन-किन चीजों से इनको सावधान नैना होगा इनकी लव-लाइफ कैसी रहेगी करियर कैसा रहेगा बिजिनिस और वया पार कैसा रहेगा और सुवास्त की महतपपून जानकरी हम आपको देंगे और इस वीडियो के अंत में हम आपको एक उपाए भी बताएंगे जिससे आ आप अपने आज के दिन को रिवी अच्छा और बहतर बना सकें दोस्तों आगे वीडियो सुरू करने से पहले मेरी आप लोगों से रिक्वेस्ट है अगर आप हमारे इस चैनल पर नए हैं तो चैनल लोग सस्क्राइब करें साथ में नोटिफिकेशन बेल को भी दबाएं जिस से समय समय पर आप लोगों तक हमारी ने वीडियो पहुंश सके चली दोस्तों बात करते हैं कैसा रहीगा सिंग रासी वालों के लिए मंगलवार का दिन सबसे पहले बात करते हैं कि आपके लिए आज पॉजिटिव रहने वाला हैं दोस्तों घर परिवार में आज कोई पक्षको लेकर आज आपकी चिंताएं दूर हो सकती हैं तथा आपको किसी प्रिकार का कोई सेहोगी प्राप्त होनी की आज संभवना अच्छी बन सकती हैं ऐसे में सोची समझी रणनीती के तहद कारे करें जिससे घर में आपका कद बढ़ सकें दोस्तों साथिसाथ आज आ इवेस करना फाइदेबंद साबित हो सकता है विद्यार्तियों को प्रतियों किता संबंदित परिक्षा में उचित परिणाम आज हासिल होंगे दोस्तों आज आपके सभी काम आसानी से संपन होने से मन में प्रसनता और ताजिगी बनी रहेगी अचानक से कोई आर्थिक समस ठेशिया हल होने से अपने आपको तनाव मुक्त आज आज आप महसूस करेंगे इस समय ग्रह स्तिती आपके व्यक्दित्व प्रभाव साली बना रही है घरतता समाज में आपको अपनी योगता द्वारा मान सम्मान प्राप्त होगा धार्मिक वय आध्यत्मिक छेतल में प्रॉपर्टी से संबंदित रुके हुए आज कार्रे आपके पूरे हुँगे इसलिए अपना ध्यान इन पर केंद्रित रखें पैसे संबंदित निवेश के लिए भी आज का दिन बहुती उत्तम हैं दोस्तो बात कर लेते हैं आज आपके लिए क्या नेगटिव हो सकता हैं दोस्तो अनावशक किसी तरह का आज विवाद उत्पन होने की संभावना बन रही हैं किसी अन्य व्यक्ति की वज़े से घर में आ आज तनाव का माहुल हो सकता है धन अचल संपत्ति को ले करके विवाद उत्पन होने की भी संभावना बन सकती हैं यदा कदा उतार चड़ाव उत्पन होने की भी संभावना होती हैं तो उससे भी आज आज आप दूर रहने का प्रियास करें आपके लिए बहतर रहेगा द लक्षे से भटका देगी किसी प्रकार के दुविदा के इस्तिती में किसी अनुभवी वेक्ति की सला आपके लिए फायदेबंद रहेंगी दोस्तों साथ इसाथ आपको एक बात का विसे सुरूप से यह भी धियान रखना है कि कई बार कठोर वानी से अकसर कुछ लोगों में नाराजगी उत्पन हो जाती है इसलिए अपनी बोलचाल का लहजा नरम रखें काम की अधिक्ता का भी प्रबाब आपकी सेहत पर पड़ सकता है इसलिए लगातार आराम भी लेते रहें दोस्तों इगो और अति आत्म विश्वास की भावना आपकी मुख्य कमजोरी है इन पर आप काबु बना कर रखें क्योंकि इस वज़े से कुछ लोगों के साथ संबंद आज आपके खराब हो सकते हैं फॉन और मित्रों के साथ अपना समय व्यर्थ ना करें साति साथ किसी बाहरी व्यक्ती के हस्त सेप की वज़े से कुछ तनाव उत्पन हो सकता है और घर के बड़े बुजरुगों का अपमान होने की भी आशंका है। साथिसाथ आज खर्चों की भी अधिक्ता के कारण बजट भी गड़बडा सकता है। थोड़ा साफधान रहें। दोस्तों बात कर लेते हैं आज आपकी लव लाइफ के शिरेने वाली हैं। दोस्तों पती-पतनी के आपस में मधूर संबंद रहेंगे। वेस्तता के बावजूद परिवार के लिए समय निकानना घर के वातावरण को और भी खुसनुमा बनाएगा। परिवार के साथ मनोरंजन वेस्ट सौपिंग में आज समय व्यतीत होगा। इससे घर में खुसी का माहौल और अधिक रहेगा। साथ-साथ ऐविवाईतों के लिए भी आज कोई अच्छा रिस्टा आ सकता है जिससे उनका मन बहुती प्रसंद रहेगा। दोस्तों बात कर लेते हैं आज आपका वेस्षाई केरियर कैसा रहने वाला है। दोस्तों पिछले कुछ दिनों से जिन बिजनिस पार्टियों से अच्छी बात चीत चली आ रही है। आज उनके बहतर परिणाम सामने आने वाले हैं। महत्मपोन उपलब्दियां आज आपको प्राप्ट होंगी नोकली पेशा व्यक्तियों का कोई टार्गेट पूरा होने से आज सुकून रहेगा। व्यविशाइक इस्थल पर आज आपका रुत्वा बना हुआ रहेगा। कर्मचारियों का अपने कारेक के प्रती पूरी तरह से समणपन भाव रहेगा। जिसकी वज़े से काम समय पर आज आपको पूरे प्रतीत होते हुए नजर आएंगे। साथ साथ प्रॉपर्टी के व्यवसाय से जुड़े लोगों की आज कोई बड़ी डील होनी की संभाव ना है। दोस्तो आज आपको कारेचित्र में मेहनत के अनुरूप उचित परिणाम हासिल होंगे जिसकी बज़े से आपका मन भहुती प्रसन रहेगा। सेवन करें आपके लिए अच्छा रहेगा। दोस्तो साथ साथ अपने स्वास्त को और भी अच्छा रखने के लिए आप रोजाना योग करें वयाम करें स्वस्त रहें। दोस्तो बात कर लेते हैं आज आपके लिए विशेश हुपाई क्या हैं। दोस्तो आज आप इस नान आदिशे निर्वत्र होने के बाद भगवान बजरंग बली जी के मंदर जाएं। और भगवान बजरंग बली जी को आप केवडे का इत्र वै गुलाब की माला अवश्य चणाएं। इसे बनते चले जाएंगे। दोस्तो भगवान बजरंग बली का शिरवाद आपको प्राप्त हो। सचे दिल से कमेंट स्बोक्स में जै बजरंग बली अवश्य लिखें और वीडियो को लाइक करना ना भूलें। धन्यवाद।